इस शुडियो में हम कक्षा 8 का प्रश्णाल इबारत समलो 2 का प्रश्ण नमर 3 को हल करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वडियो को तो देखिए dear students प्रश्ण में हमसे क्या कहा गया है कि निम्दखित कथनों में जो संख्या परकट हो रही है उन्हें मानक रूप में व्यक्त कीजिए तो देखिए dear students इस प्रश्ण में हमें कुल 5 भाग दिये गए है जिसमें से पहला भाग हमें क्या दिया गया है कि एक माइक्रोन एक बटे दस लाख मीटर के बराबर होता है तो देखे इस कथन में जो हमें संख्या दिया गया है उसे हमें मानक रूप में व्यक्त करने के लिए कहा गया है तो हमें क्या संख्या दिया गया है एक बटे में 10 लाक तो इसको सबसे पहले यहाँ पर हम लिख लेंगे अब इस संख्या को हमें मानक रूप में व्यक्त करने के लिए कहा गया है तो देखिए इसको हम किस तरह से करेंगे सबसे पहले हम इस संख्या को इस तरह से लिख सकते ह एक बटे में 10 की घात 6, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो 0 है यह 6 बार है, इसलिए हम इसको 10 की घात 6 के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है, अब देखिए जब हम किसी भी संख्या को माना के रूप में लिखते हैं, तो हम कभी भी संख्या को बटे में नहीं छोड़ते हैं, लेकि जब A की घात माइनस M हो, तो इस माइनस M को, यानि कि रिनात्मक घात को धनात्मक करने के लिए इस पूरे को हम इस तरह से एक बटे में A की घात M लिख देते हैं, तो हमारा घात धनात्मक हो जाता है, तो देखिए ये जो एक बटे में A की घात M है, इस रूप में ये हमारा 1 है जब दस घाट चेट ऊपर ले जाएंगे तो यह कमारा गुणा में हो जाएगा और चेगा और इस तरह से 10 घाट मानक रोप है इस संख्या का अब कथन में इसके आगए हमें मीटर दिया गया है तो यहां पर हम मीटर भी लिख देंगे क्योंकि यह unit है याई कि एकाई है तो इसतरह से 1 गुणा 10 की घात माइनस 6 मीटर यह हमारा मानक रूप है इस संख्या का ठीक ाथ तो इस तरह से पहला भाग सौल हुआ, अब देखिए दूसरा भाग करते हैं, तो दूसरे भाग में हमें क्या संख्या दिया गया है, उसको सबसे पहले यहाँ पर हम लिख लेंगे, तो देखिए दूसरे भाग में हमें यह संख्या दिया गया है, इसको हमें मानक रूप में तो देखिए यह हम कैसे करेंगे, सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया है, कि जब हम किसी भी संख्या को मानक रूप में व्यक्त करते हैं, तो हम मानक रूप में व्यक्त करते समय, दसमलों से पहले सिर्फ एक अंक को लिखते हैं, ठीक है, तो द देखिए इस दसमलो को हमने इधर शिफ्ट किया है तो एक बात आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब हम किसी भी संख्या को मानक रूप में व्यक्त करते हैं और दसमलो को दाइं तरफ शिफ्ट कर रहे हैं तो हमेशा हमारा इसमें भाग का कंडिशन बनेगा ठीक है तो यानि कि यहाँ पर हमने लगाया है दसमलो इस तरह से देख सकते हैं तो 19 अंको के बाद लगाया है इसलिए यहाँ पर हम बटे में लिखेंगे 10 की घात 19 ठीक है देखे यहाँ पर हमने बटे में क्यों लिखा है बटे का मतलब जैसे आपको पता है कि भाग होता है तो यहाँ पर हमने भाग में क्युों लिखा है क्योंकि हमने दसमलोगों को दाएं तरफ shift किया है यानि कि इस side पे shift किया है तो जब दसमलोगों को इधर shift करते हैं तो हमारा हमेशा भाग का condition बनता है ठीक है इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है तो देखिए अब हमारा इस तरह से condition बन गया कुछ इसकी तरह अब हम क्या करेंगे कि इसको मानक रूप में व्यक्त करने के लिए हम इस तरह से एक दसमलो 6 लिखेंगे और इस 10 की घात 19 को उपर ले जाएंगे तो यह हमारा गुणा में हो जाएगा और यह इस तरह से 10 की घात माइनस 19 लिखा जाएगा कुछ इसकी तरह से इस नियम का परियोग करके तो इस तरह से यह हमारा एक दसमलो 6 गुणा 10 की घात 21-29 इस संख्या का मानक रूप है ठीक है? अर इस संख्या के आगे लिखा एक कुलांब तो यहाँ पर हम लिख देंगे कुलांब और यह हमारा क्या होता है मात्रख होता है यहनि कि 유ुनिट होता है किसका? इलेक्टरोन के आवेश का ठीक है? अब देखिए इसको हमें मानक रूप में वेक्त करना है तो कैसे करेंगे सबसे पहले यहाँ पर देखिए कि हमारा δसमलो यहाँ पर लगाए और जैसे कि मैंने आपको पहली बताया कि हमारा दसमलो जो है वो एक अंक के बाद लगता है यानि कि दसमलों से पहले सिर्फ एक अंक होता है तो देखे यहां पर क्योंकि एक ही अंक है इसलिए इस दसमलों को हम यहां पर लेकर आएंगे यानि कि पांच के बाद लगाएंगे तो देखे पांच हमने इस तरह से लिखा अब दसमलों को इसलिए इसमें भी हमारा भाग का condition बनेगा और देखें दसमलों को हमने कितने अंकों के बाद shift किया है तो ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 यानि कि दसमलों हमने यहां पर shift किया है तो इसलिए ये हमारा हो जाएगा 10 की घात 7 ठीक है अब देखें इसको हम मानक रूप में change कर देंगे ये ह इसी नियम का परियोग करके तो इस तरह से ये 5 गुणा 10 की घात माइनस 7 है और इसके आगे मीटर लगा है तो हम यहां पर मीटर लिख देंगे तो इस तरह से यह हमारा मानक रूप है इस संख्या का तो इस तरह से तीसरा भाग सौल हुआ अब देखें चौता भाग करते है हैं तो देखिए धी updates जूइंज चौत में हमें क्या संख्या डिया गया है उसको सबसे पहले हुख लेते हैं तो देखिए इसमें हमें दिया गया है 0.000012575 इसको अब मानक रूप में कैसे चैनल करेंगे देखिए सबसे पहले यहां पर देखिए जैसकि इन्या को पहले बता है तो यहां पर हम इस तरह से जो दसमलोव है वह एक के यानिकि इसके बाद लगाएंगे तो इस तरह से लिखेंगे एक थे समलोव दो शाथ पंच ठीक है तो दसमलों से पहले हमारा एक अंख हो गया ये अब देखिये दसमलों हमने कितने अंखो Kr시면 लगाया है यह एक दो तीन चार पांच पांच अंकों के बाद तो यहाँ पर हम लिखेंगे बटे में 10 की घात 5 बटे में क्यों लिखा है क्योंकि यहाँ पर भी हमारा जो दसमलो है वो इस रिनात्मक घात है जब इसको ऊपर ले जाएंगे तो यह रिनात्मक हो जाएगा और इस संख्या के आगे लिखा हुआ मीटर तो यहाँ पर हम मीटर लगा देंगे तो यह हमारा हो गया चौथे भाग का मानक रूप ठीक है अब देखिए पाच्वे भाग में हमें क्या संख्य दिया घया है उसको यहाँ पर हम लिख लेते हैं तो हमें दिया गया है 0.07 टो देखिए यह बहुत ही असान ऋर्विशा को कहाँकर चिफ्ट होगा होग क्यों कि सिर्फ टो गयों कि सिर्फ एंग है तो इसलीए हमारा हमेशा चौप के पहले distractions काओ यहा उन्त होता है तो इसक इतने अंकों के बाद दो अंकों के बाद तो इसलिए यह हमारा बटे में दस की घात दो हो जाएगा अब देखिए इसको हम मानक रूप में लिख देंगे साथ गुणा दस की घात माइनस दो और इस संख्या गया गए मिलीमीटर लगा हुआ है यानि कि mm तो यहां पर हम लिख कर लीजे ताकि नेक्स चुडियो जैसे अप्लोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए तो फिर मिलते एकली वीडियो में धन्यवाद